नमस्कार व्यूअर्स, Palko Ki Chhav सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन पूरी तरह टूट चुकी होती है। तो वहां पर राजवीर उसका हौसला बढ़ा रहा होता है, बोल देता है कि तुम एक मेडिकल स्टूडेंट हो तो तुम अपनी ज़िंदगी को दोबारा से शुरू कर सकती हो। तो वहाँ पर सुमन बोल देती है आप सही कह रहे हैं, मुझे अपनी ज़िंदगी में अब आगे बढ़ जाना चाहिए क्योंकि अंशुमन जी ने अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत कर ली है। तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रो भी रही होती है। तो वहाँ पर राजवीर बोल देता है कोई बात नहीं सुमन, अब तुम्हें भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना होगा। तो वहाँ पर उसे डॉक्टर के पास लेकर जाता है, जहां पर अब सुमन को मिल जाती है बहुत बड़ी जिम्मेदारी, जहां पर जो राय बहादुर खानदान की वो बेटी होती है, मतलब जो छोटी सुमन होती है, आरती और सौरभ की जो बेटी होती है, जिसे अंशुमन और संध्या ने गोद लिया होता है, तो वहाँ पर उसकी केयरटेकर बनकर जाती है सुमन, जहाँ पर परिवार जैसे सुमन को देखता है तो सबकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है। तो वहाँ पर सब बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन वहाँ पर सुमन पूरे परिवार से तोड़ लेती है रिश्ते नाते। तो अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है, जहाँ पर अब नंदन खोलने वाला है जल्द सुमन के सामने बहुत बड़ा राज, क्योंकि यहाँ पर सुमन को गलतफहमी हो चुकी होती है कि अंशुमन काफ़ी समय पहले मतलब संध्या से शादी कर चुका है और उनकी एक बेटी भी है। तो सोच रही होती कि मुझे इनकी ज़िंदगी के बीच नहीं आना चाहिए। वहाँ पर नंदन उसे सच्चाई बताने वाला है, जहाँ पर बताने वाला है कि अंशुमन भैया ने इस छोटी बच्चे के लिए यानी कि छोटी सुमन के लिए संध्या की मांग भरी थी, वो भी सिर्फ अब, क्योंकि पहले इन दोनों की शादी नहीं हुई है और न ही संध्या अंशुमन भैया की पत्नी है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने सिर्फ इस बच्चे के लिए इतना बड़ा कदम उठाया है और ये जो बच्ची है ये भी आरती और सौरभ की अंशुमन की नहीं है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, जहाँ पर कुछ समय के बाद जल्द ही सुमन के सामने खुलेंगे सारे राज। लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पर संध्या अंशुमन और यहाँ पर जो सुमन है दोनों को अलग करने की पूरी कोशिश करते हुए नजर आएगी और सुमन के मन में ऐसा बैठाने वाली है, इस बात को बैठाने वाली है कि सच में काफ़ी समय से उन दोनों की शादी हो चुकी है और ये बच्चा भी उनका है।